So hello guys, welcome to Govt.prepdesk and I am back with another amazing opportunity for you guys. And अगर आप यहाँ पे एक स्टूडेंट हो और अपने स्किल्स को बहुत ज़्यादा बढ़ाना चाहते हो, न्यू न्यू चीज़ें सीखना चाहते हो और इन सब चीज़ों को सीखने के साथ ही आप यहाँ पे अपनी अर्निंग भी करना चाहते हो, तो ये वीडियो बिल्कुल परफेक्ट होने वाली है आप लोगों के लिए। मैं आपके लिए एक ऐसी Internship लेके आया हूँ जहाँ पे आप नए नए स्किल्स सीख सकते हो और नए स्किल्स सीखने के अलावा आप यहाँ पे एक अर्निंग भी कर सकते हो। और इन सब चीज़ों के अलावा यहाँ पे आपको बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के बड़े बड़े सीनियर्स लोगों के साथ बैठ के काम करने का मौका मिलेगा और इन सब चीज़ों को आप यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो। और इसका बेस्ट पार्ट मैं आपको बताता हूँ कि जब आपको यहाँ से सर्टिफिकेट मिलेगा वो भी पहली बात तो फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है, और उस सर्टिफिकेट को जब आप अपने रिज्यूमे में ऐड करोगे तो आपके यहाँ पे रिज्यूमे की वैल्यू 20 गुना तक बढ़ जाएगी। तो अगर आप यहाँ पे इन सारी चीज़ों का बेनिफिट उठाना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। डिटेल में डिस्कस करेंगे क्या है अपॉर्चुनिटी है, किसकी तरफ से निकल के आ रही है, और इन सब के अलावा इसको अप्लाई कैसे करना है इस चीज़ के ऊपर भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आप कर दीजिए वीडियो को लाइक और डायरेक्ट चलते हैं हम हमारे नोटिफिकेशन के ऊपर। जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये Internship निकल के हमारी हमारी एम ओ पी आर की तरफ से। एम ओ पी आर आपका स्टैंड करता है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज, उसकी तरफ से ये अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है जो कि अलाउ करती है सभी स्टूडेंट्स को जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं, कर चुके हैं, जो डिग्री वाले होल्डर हैं, डिप्लोमा वाले होल्डर हैं, या डॉक्टरेट कर रहे हैं, या पी एच डी होल्डर्स हैं, इन सभी लोगों के लिए यहाँ पे एक Internship लेके आई है जो अपने स्किल्स को बढ़ाना चाहते हैं और नए नए लोगों के साथ जुड़ के काम करना चाहते हैं, उन सब लोगों के लिए इंटर्नशिप्स है। तो यहाँ पे ये काम करवा रहे हैं। सो इनका सबसे पहले जान लेते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्या है इस Internship का। सो इनका जो Internship का ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि स्टूडेंट्स और रिसर्च स्कॉलर जो है हमारे, उनको न्यू न्यू टैलेंट्स देखने को मिले, न्यू नॉलेज आए, न्यू स्किल्स वो अपने अंदर बढ़ाएं, न्यू न्यू टेक्निक सीखे काम करने की। इनका यही मेजर मोटिव है इस यहाँ पे Internship का। इसके अलावा बात करें कि इंटर्न्स में ये क्या क्या चीज़ें देखते हैं, क्या क्या चीज़ें उनसे डिमांड कर रहे हैं। सो ये डिमांड कर रहे हैं कि कोई भी टॉपिक हो, कोई भी चीज़ हो, तो ये अपना यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू उसके अंदर बहुत अच्छे से रख पाएँ। सो टॉपिक्स कौन कौन से होते हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं input suggestion in data analysis, situation analysis, empirical evidence based research, ठीक है, quantitative, quantitative data analysis, desk review, policy analysis, office setup. तो इन सभी चीज़ों के ऊपर अगर आपको कोई चीज़ पूछते तो आपको यहाँ पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना है और उनसे क्या आउटपुट आ सकता है, कैसे आ सकता है, वो सारी चीज़ें आपको बतानी है। तो बेसिकली आपको यहाँ पे अपनी स्ट्रेटेजी बिल्ड करनी है कि कैसे आप यहाँ पे अपनी चीज़ों को बेटर कर सकते हो और कैसे आप किसी और की चीज़ को यहाँ पे बूम पे लेके जा सकते हो। इन सब चीज़ों को आपको यहाँ पे काम करना है, ठीक है। इसके अलावा आप बताएं कि एलिजिबिलिटी क्या है, यहाँ पे कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है। आप यहाँ पे स्टूडेंट्स हो, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आप ग्रेजुएशन अभी कर रहे हो अप्लाई कर सकते हो, कंप्लीट कर चुके हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो या कर चुके हो वो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, या आप कोई डिप्लोमा कर रहे हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे पीएचडी होल्डर्स हैं और आपकी पीएचडी कंप्लीट हो चुकी है तो भी आप यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हो। सो बेसिकली ऐसा नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ इसको जो स्टूडेंट्स अभी अपने न्यू न्यू करियर में आए हैं वही इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जिन लोगों के पास एक्सपीरियंस है, जो पीएचडी होल्डर्स तक है, वो भी यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं for get some new skills and for get some new experience. तो इन सब चीज़ों के लिए यहाँ पे एक्सपीरियंस लोग भी यहाँ पे काम करना पसंद करते हैं, ठीक है। इसके अलावा बात करें पीरियड ऑफ Internship का, तो ये आपकी Internship होने वाली है 1 से 2 महीने की, ठीक है।
और इसके अलावा इस internship को आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई लास्ट डेट नहीं है। आप जब आप इसको अप्लाई करेंगे तब से यहाँ पे देखा जाएगा कि किस पीरियड में आपने अप्लाई करा है और उस पीरियड के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे वर्क दिया जाता है, ठीक है। जैसे कि mid week of October, first week of December, ठीक है, mid week of June, third week of August. तो ये कुछ इनके स्लॉट्स हैं, उन स्लॉट्स में यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड करना होगा और देन आपको यहाँ पे जॉब और देन आपको ये internship देखने को मिलेगी। अप्लाई आप कभी भी कर दो, बट किस स्लॉट्स के पास आपने अप्लाई करा है उसके बाद आपको वहाँ पे internship दी जाती है, ठीक है। बात करते हैं कि इसको कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले आपको अपने आप को यहाँ पे रजिस्टर्ड करना है, देन अप्लाई पे क्लिक करना है, देन यूजर नेम, कैप्चा, ये सारी चीज़ें फिल करनी है। सो वो मैं आपको करके दिखा दूंगा, तो देन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ठीक है, इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे इसको आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, सारी चीज़ें उन्होंने बताई हुई हैं। और इंटर्न्स को जो इस ऑर्गेनाइजेशन में वो पढ़ रहे हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के हेड ऑफ डिपार्टमेंट से एक लेटर साइन करवा के लाना होगा कि यस हम internship कर रहे हैं और हम जिस जो भी आपका हेड ऑफ डिपार्टमेंट है उसको आपकी आपकी internship से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वो ये चाहता है कि आप न्यू न्यू स्किल सीखो। तो इस तरीके का आपको एक लेटर ऑफ रिकमेंडेशन आपको अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट से साइन करवाना होगा, ठीक है। देन इसके अलावा बात करें इसको अप्लाई कैसे करना है, तो जैसे आप यहाँ पे इस पे आओगे सबसे पहले आपको रजिस्टर योरसेल्फ पे क्लिक करना है, आपको अपना name, email ID, mobile phone number, password ये सब क्रिएट करना है। देन कैप्चा टाइप करके आपको यहाँ पे इसको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद जैसे आप यहाँ पे पहुंचोगे अप्लाई फॉर सर्विस पे आपको क्लिक करना है, देन अपनी आईडी लॉगिन करनी है और आईडी लॉगिन करने के बाद आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। देन इसके अलावा आगे चलते हैं। इसके अलावा आप जब इस फॉर्म को अप्लाई कर लोगे तो आप अपने एप्लीकेशन को ट्रैक भी कर सकते हो, अपना एप्लीकेशन नंबर सारा कुछ फिल करके कि आपका एप्लीकेशन किस प्रोसेस में कहाँ तक पहुंचा, वो सारी चीज़ें भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। सो ये सब कंप्लीट करने के बाद जब आप internship में लग जाओगे और यहाँ पे जब बात आएगी कि यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ पे जो आपको स्टाइपेंड देखने को मिलेगा वो यहाँ पे आपको आठ से दस हज़ार रुपये यहाँ पे स्टाइपेंड आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इससे थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हो सकता है, बट यही एक अमाउंट है जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हो सकता है यहाँ पे आपको सात हज़ार भी मिल जाए, बट यहाँ पे आपको फाइव थाउजेंड अबव भी स्टाइपेंड देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत ही अच्छी मिनिस्ट्री की तरफ से internship निकल के आ रही है। देन कंप्लीट होने के बाद आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सर्टिफिकेट भी मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होगा आपके यहाँ पे स्किल्स में और आपके करियर में। सो अगर ये आपको ये सब चीज़ें चाहिए तो आप यहाँ पे इस internship को जरूर अप्लाई करना, बहुत ही अच्छी internship है। इसके अलावा आपको अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। एंड मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कर जॉब अपडेट के साथ। तब तक गुड बाय, टेक केयर।